हेलो, मैं हूं मनीष और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रखी है। मुझे ऊपर से थोड़ा सा ज़ुकाम भी है, तो शायद मेरी आवाज़ तुम्हें थोड़ी सी अजीब लगे, बट एनीवेज यहाँ पर मेरे पास ये दो ब्लेंडर प्रोजेक्ट्स हैं। ये वाला जो प्रोजेक्ट है इसमें मेरा ट्री एसेट है, कुछ इस तरह से दिखता है, और ये वाला जो Blender Project है ये मेरा फाइनल सीन है। तो मुझे इस वाले Blender Project में जो एसेट्स हैं उन्हें फाइनल सीन में इंपोर्ट करना है। तो ये अभी एसेट वाला Blender Project है। इसके अंदर तुम देख सकते हो ये ट्री मैंने स्कल्प्ट किया था और इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। इसमें ज्योमेट्री नोड्स का यूज़ मैंने किया है ये लीव्स को बनाने के लिए, और इसमें ये है एक प्रोसीजरल ट्री का टेक्सचर। और यहाँ पर तुम देख सकते हो मैंने इस ट्री को इस कलेक्शन में डाल रखा है और इसे रीनेम भी कर रखा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो अब मैं चला जाऊँगा अपने फाइनल वाले सीन पर और यहाँ इस मंक के पीछे मुझे उस ट्री को प्लेस करना है। तो यहाँ पर मैं फाइल पर क्लिक कर दूँगा। तो यहाँ पर तुम अगर इंपोर्ट पर चले जाते हो तो तुम यहाँ पर देख सकते हो कि कोई भी ब्लेंडर फाइल को इंपोर्ट करने का सीन नहीं है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन हमें देखने को मिलते हैं, एक है लिंक और दूसरा है Append. तो लिंक को मैं थोड़ी देर बाद में डिस्कस करूंगा और ये जो Append वाला है इसके ऊपर मैं अब फ़िलहाल क्लिक कर देता हूँ। तो Append पर क्लिक करने से ये Blender Project सामने आ गया है, जिसकी फाइल्स को मैं अपने मेन सीन में इंपोर्ट करना चाहता हूँ, जैसे कि ये ट्री, इसके ऊपर डबल क्लिक कर दिया और यहाँ पर तुम देख सकते हो अंदर इसके बहुत सारे फोल्डर्स हैं। जितना मैंने अब तक ब्लेंडर को यूज़ किया है, मुझे कलेक्शन और मटेरियल इन इन दो की ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ी है। इसके अलावा कभी कभार जो नोड ट्री है इसकी भी ज़रूरत पड़ जाती है आपके ज्योमेट्री नोड के सेटअप को इंपोर्ट करने के लिए। तो बेसिकली ये क्या है कि अगर तुम सिर्फ एक मटेरियल को इंपोर्ट करना चाहते हो तुम वो भी कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर मटेरियल है और ये एक प्रोसीजरल मटेरियल मैंने जो उसमें बनाया था, तुम सिर्फ इसे ही इंपोर्ट कर सकते हो अपनी सेकेंडरी ब्लेंडर फाइल में। तो फिलहाल मुझे सिर्फ कलेक्शन को इंपोर्ट करना है तो इसके अंदर चला जाऊंगा यहाँ, और यहाँ पर तुम देख सकते हो दो कलेक्शन आ गई है। तो जो मेरी मेन कलेक्शन है मुझे पता है उसका नाम मैंने ट्री फाइनल का नाम दे दिया था। इसके अलावा एक दूसरी कलेक्शन तुम यहाँ पर देख सकते हो सकूरा के नाम से। इन दोनों को हम इंपोर्ट नहीं करेंगे क्योंकि ये जो ट्री फाइनल वाला है इसी के अंदर मैंने दूसरी वाले कलेक्शन को भी डाल रखा था। तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा ट्री फाइनल के ऊपर और इसे Append कर दूंगा एंड बैम, यहाँ पर तुम देख सकते हो जो ये ट्री था जो दूसरे Blender Project में था वो अब सक्सेसफुली इंपोर्ट हो चुका है इस वाले सीन में। और यहाँ पर मैंने ये कर्सर लगा रखा था, तो मैं शिफ्ट एस प्रेस करूंगा, यहाँ पर सिलेक्शन टू कर्सर पे अगर मैं क्लिक कर देता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली वहाँ पर चला जाएगा। और फाइनल सीन कुछ इस तरह से है। तो इस तरह से एक Blender Project से दूसरे Blender Project को हमने इंपोर्ट कर दिया है अपनी एसेट फाइल को। ओके, तो अभी समझते हैं कि ये लिंक वाला ऑप्शन क्या है। तो यहाँ पर मैंने ये Blender Project प्रिपेयर करके रखा है। एक है मेन सीन और दूसरा है तुम्हारी एसेट फाइल हो सकती है, इसका मैंने नाम दे दिया है लिंक। मेन जो सीन है इसे ओपन कर देते हैं। यहाँ पर मैंने एक बैकड्रॉप लगा रखी है। तो मैं क्या करूंगा, जो मेन सीन है यहाँ पर मैं चला जाऊंगा और लिंक पर क्लिक कर दूंगा और ये प्रोजेक्ट आ गया है लिंक के नाम से, जिसके अंदर सुजैन हेड है, इसे मैं लिंक कर देता हूँ और ये सुजैन हेड यहाँ पर आ गया। मुझे सुजैन बोलने की आदत पड़ गई है क्योंकि जो ब्लेंडर के जो पुराने वर्जन थे उसमें इसे सुजैन कहा जाता था, अभी इसे मंकी कहा जाता है। तो तो इसके लिए <laughs> सॉरी मुझे सुजैन बोलने की आदत पड़ गई है। एनीवेज इसे मंकी अब कहते हैं। ये मंकी हेड यहाँ पर आ चुका है। तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये लिंक ऑब्जेक्ट है। तो अब अगर मैं जो मेन सीन है इसे क्लोज कर देता हूँ और लिंक वाले के अंदर चला जाता हूँ और इसका जो मॉडल है इसे मैं चेंज कर देता हूँ। इसे मैं सिंपली स्कल्पटिंग से कुछ बिगाड़ देता हूँ इस तरह से। और ये जो लिंक है इसे सेव करना ज़रूरी है तो इसे सेव कर देता हूँ और दोबारा से अपने मेन सीन के ऊपर चला जाता हूँ। तो तुम यहाँ पर देखोगे कि जो मेन सीन है उसके अंदर जो ये लिंक्ड ऑब्जेक्ट था वो भी चेंज हो चुका है। तो ये कुछ डिफरेंस है लिंक और Append में। जो लिंक वाला ऑप्शन है तुम उसमें चेंजेस कर सकते हो और वो जो चेंजेस होंगे वो तुम्हारे मेन सीन में भी अप्लाई हो जाएंगे। और जो Append वाला ऑप्शन है तुमने एक बार इंपोर्ट कर लिया, तुम उसमें चेंजेस कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, पर जो तुम्हारी ओरिजिनल फाइल है वो वैसी की वैसी ही रहेगी। तो thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से तुम्हें कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा। ऐसी और मस्त वीडियोस देखने के लिए ये वाली वीडियो देखो। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। सायोनारा।